सो गाइस कैसे हैं आप सभी लोग आई होप आप सभी लोग अच्छ होंगे तो आज हम करने वाले हैं लाइट रूम से मॉड़ी ब्लैक फोडो एडिंग तो वीडियो बहुत ही जद्धा इंट्रेस्टिंग होने वाली है और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब न कि अगाइस सबसे पहले आपको अपने मोडल की फिक ब्रश्य अगया जिसके आपको मॉड़ी ब्लैक फोडे रिटिंग एनला उस पिक को आपको शेलेक्ट कर लेना इए सलेक्ड हने के बाद आपको शियर वाल उपूर क्लिक कर देना उसके बाद आपको एड़ टु देखेगा उस पर आपको क्लिक कर देना है यह एक्ट लाइट्रूम को अप्सन दिख रहा है आपको इस पर क्लिक कर देना है इस पर क्लिक करने के बाद यह आपके लाइट्रूम एप्लिकेशन में इंपोर्ट हो जाएगा उसके बाद आपको लाइट्रूम एप्लिकेशन अपन करने के बाद आपको प्लिक कर देना है इस पर क्यल्क करने के बाद यह देख सकते हैं आपका फिक उटमेटरी कल लिए इंपोर्ट हो चुका है उसके बाद आपको अपने प regard कड देना है उसके पर क्लिक करने चल्द सब्सक्राइब करने करкое इस पर आपको थोड़ा सा बढ़ा लेना एक्सपोजर को बढ़ाने के बाद आपको बिलेक को कम कर देना है बिलेक को कम करने के बाद आपको इसकी शैड़ो को भी कम कर देना है शैड़ो को कम ज्यादा करके देख सकते हैं उसके बाद आपको हाइलाइट को कम कर देना है हाइ सब्सक्राइब करने के बाद आपको सेकंड वाला कलर सेलेक्ट करके इसकी सेचुरेशन को आपको कम कर देना है और लूमिनस को आपको बढ़ा देना है उतर सब्सक्राइब को बढ़ाने के बाद यह देख सकते हैं आपका फेस बाइट हो रहा है उसके बाद आपको क्या करना उसके बाद आपको green color select कर लेना है green color select करने के बाद पहला option इसको आपको कम कर देना है इसको कम करने के बाद आपको इसकी saturation को भी कम कर देना है saturation को कम करने के बाद यह देख सकते हैं आपकी pick में body black effect आ रहा है थोड़ा सा उसके बाद आपको luminance को भी कम कर देना है इसके बाद आपको blue color select करना है blue color select करने के बाद आपको इसकी situation को बढ़ा देना है उसके बाद आपको done वाल option पर click कर देना है done वाल option पर click करने के बाद नीचे वाल option आपको select कर देना है उसके बाद आपको इसकी clarity को बढ़ा देना है noise reduction को बढ़ाने के बाद आपको sharpening को भी बढ़ा देना है उसके बाद आपको light वाल option select करना फिर दोबारा उसके बाद आपको इसके exposure को बढ़ा देना है exposure को बढ़ाने के बाद आप अपने photo को जूंग करके देख सकते हैं आपके photo की modi black photo editing हो चुकी है और आपका face एकदम अच्छे से smooth हो चुका है यह देख सकते हैं आपका face एकदम white और smooth हो चुका है और पूरे picky modi black photo rating हो चुकी है तो अगर आपको वीडियो अच्छे लगी हो तो प्लीज वीडियो को share कर देना